हेलो, आज मैं आपको डिप्रेशन के विमारी के बारे में बताने वाला हूँ डिप्रेशन के उपर काबू कैसे करें आज दुनिया में कम से कम 15% लोगों को मानसिक बीमारियां हो रही है और ऐसा भी रिसर्च जो मालूमाद हुआ उसमें खाँ जाता है कि चार में से एक वेक्टी को अभी डिप्रेशन होगा लहर चार के पीछे एक वेक्टी को डिप्रेशन होगा लोग कितना बड़ा रूप ये वीमारी धारन कर लेगे आने माले कुछ साल में ये आपको इस पर से मालूम पड़ेगे डिप्रेशन जो है उसके दो परकार है थे एक है निरोटिक डिप्रेशन और दुसरा है एंडोजनस डिप्रेशन या साइकॉटिक डिप्रेशन अब ये अंडोजनस डिप्रेशन क्या है और ये मैं आपको बताता हूं तो पहले मैं आपको बताऊंगा निरोटिक डिप्रेशन के राज़न निरोटिक डिप्रेशन जो है ये बहुती कम मात्रा का डिप्रेशन रहता है उसमें उदास इंता कम रहती है नर्वसनेस कम रहता है मीरच जो है वो मतलब मूरचर डाउन रहता है डेपती नहीं है तो यह जो एकती है content नेडायिक काय बिप्रेशं वाला था लोग फिलीम कोजेरा डेप्रेशं मालव आप यह शूल देप्रेशं कितु प पूरी अच्छे आती नहीं है और यह जो neurotic depression है इसको reactive depression भी कहा जाता है तो यह depression वातावरंड में कोई घटना हो गई उसके वाज़से होने की जाता संभावना है मतलब exam में fail हो गया प्रिक्षा में fail हो गया या कोई relationship में रिष्टे में कोई problem आगया टूट गया रिष्टा या बच्चा फेल हो गया या कहीं business में loss हो या किसके मुर्ट्य हो गई मतलब कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ भातावरंड में problem आगया तो उसके वज़से इसको यह ज़क्ति को depression आता है आज तो हमें कितनी सरी इसे बाते है के जिसमें हमको tension आता है, tana आता है और tana भी एक depression का paradachman हो सकता कि तो कभी सरी बाता है मतलब बाते यसी है कि ज Juha म मोटा मॉबाइल का काम नहीं करना, इसमें Communist में यह tension हो जायता है उसके होज़े से हमको tension आता है तो tension के वज़े से चिंता आचिंता के वज़े से depression ऐसा आता है तो ये लोगों को मांसोग चाप, नतलब psychotherapy, फिर उनके लिए meditation का उपचा रहे, counseling है, और सम्मोहन उपचा रहे, मतलब hypnotherapy या hypnosis है, जिसमें हम उसको hypnotize कर लेते हैं, करते हैं पेशन के, और hypnotize करके, उसको relax करके, उसके subconscious mind को सूचन आया देते हैं, suggestions देते हैं, और subconscious mind को suggestions देते हैं, उसका जो nervous में से उन दूर करते हैं, तो वो वेक्ति हमारे clinic में आता है, वहाँ hypnotherapy या hypnopounseling कर लेता है, या फिर घर में उसको बोलते हैं, पर भी धर में जाके practice करो, और कुछ मामुली सी उसको दवाईयां भी देते हैं, यसे उसको नीद ने आज़ी तो कुछ दवाई देना, तो या कहीं ये लोगों में बदद में दर्व होता है, या ऐसा भूख नहीं लगती, तो ऐसा मतलब जो कि लक्षन है, वो लक्षन का यलाज उतनी पूरता हम करते हैं, और depression के लिए जो दवाईयां भी देते हैं, तो यह होगा neurotic depression, या reactive depression, reactive मतलब कुछ कारण की वज़े से ये व्यक्ति में react कर दे, फिर दूसरा जो depression है, उसको गलते है psychotic depression या endogenous depression, अब ये गंभीर परकार का depression है, या nervousness है, या mood disorder, इसमें होता क्या है कि इसमें व्यक्ति को बहुत जादा दुख लगता है, इतना उसको लगता है, हमको समझता है कि व्यक्ति इतना दुखी क्यों ह तो बहुत दुख हो जाता है, रो नाता है बार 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 बार, भूख नहीं लगती, सुभव उटने से उसको इतना depression लगता है, उटे ही, सुभव एक तो उसको आपको नीन नहीं आती, या थोड़ी बहुत घंडा दुखंटे नीन लग गई, उसको लगता कि अपनों नीन कुछ लोग खुदकुशी करने की कोशिच भी करते हैं, तो यह बहुत घंबिर सुरुप का मतलब बीमारी हो जाते हैं, उसने सुसाइड कर लिया, खुदकुशी कर लिया तो और नया प्रब्लम क्रेट हो जाता है, तो उसके ओपर हमको ज्यादा ख्याल देना परता है, तो इसमें कुटकुशी के विचार, भूख नहीं लगना, उससे बजन कम हो जाना, फिर काम करने की इच्छा नहीं होना, यह वक्ती काम पर जाता नहीं है, घर में बढ़ रहता है, इससे बात्चीत नहीं करना, उदास उदास सा रहना, मतलब हमको भी ऐसा रखता है कि इतना कभी-कभी यह लोगों को ऐसा ज्यादा, रेसलेस्नेस, घबराट, बेचेनिंग, ऐसी होती ही, इदर से उदर उदर से उपर जाते ही, और कुछ लोग तो बेड़ के उपर से उद्टे नहीं, इतना जादा सीरियर्स डिप्रेशन हो जाता है, तो यह जो डिप्रेशन है, य यह अपने मस्तिक्ष में होता है, ब्रेन में होता है, कि यह जो लेवल्स है, यह लेवल्स, केमिकल्स की हमारे ब्रेन में कम हो जाती है, और कम होने के कारण से लोगों को यह डिप्रेशन होता है, तो एक यह लेवल्स कम होने का कारण, दूसरा टेंशन की वज़े से, इसरा बहुत जादा गहरा कोई problem हो गया, एकदम अपने partner की life partner की death हो गई, पती की या पतनी की death हो गई, या घर में बहुती important गथी एकदम suddenly मर गया, तो उस समय हो जाता है, या कभी-कभी जैसा ladies में अक्सर दिखा जाता है कि बच्चा पैदा होने के बात में, तो spartum, वहाँ ही depression द वो इलाज है दवाईयों का mainly, और दवाईया जैसी serotonin, noripinephrine, dopamine कम हैं, तो वो levels बढ़ाने की दवाईयां देते हैं, और वो दवाईय जो है उसका असर आने को कम से कम 2-3 हफते लग जाए, तो हम को ये, मतलब patient और रिल्विस को बोलना पड़ता है, या हम दवाई तो दे धिरा गटना चाहिए, तो वो है, तो बाद में उसको psychotherapy, जो मांद सोग चाहिए, उसका इलाज counselling से होता है, फिर cognitive behavior, इसका इलाज होता है, फिर hypnosis, counselling, hypno-counselling के वज़े से है, hypnotherapy के मध्यामसें इसका हम इलाज करते हैं, अभी RDMS करके एक नहीं मशीन आई हुई हुई है, अभी RDMS, तो मशीन से depression का, ये type के depression का इलाज होता है, फिर ये काफी सारी है, मैं काफी बाहर hypnosis, दवाई के साथ साथ यूज करता हूँ, जिसमें हम पेशन को hypnotize करते हैं, उसका जो बाहरी मन है, conscious mind, उसको थोड़ा divert करके, subconscious mind को सूचना आए देते हैं, और subconscious mind को सूचना दे उसका depression देरे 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 निकाज आता है, इसमें ये depression जो है, कुछ-कुछ लोगों को एक बार आने के बाद में कोई ठीक हो जाता है, तो कुछ लोगों को साल, दो साल, तीन साल के बाद में फिर depression का दवराद, या कुछ लोगों को कभी mania का दवराद, depression के बाद, mania मतलब और उसमें बहुत ही हाइपर होना और गुणना पिनना बाते करना मतलब इससे एकदम उल्टा तो फिर यह जब मालूम है कि यह Bipolar Disorder है मतलब depression, mania, depression, mania ऐसा हो रहा है तो फिर उसको mood stabilizer मतलब भावना संतुलम करने की दवाईं वो अलग से आती है तो वो उनको देना पड़ी की दवाईं जिससे भावना ऊपर मीची जो होती है वो होँटी है तो इसरका इसका इसका इलाज पूरा पक्का होता है जब उसको suicidal thoughts है मतलब खुदकुशी करने की विचार बार बार आ रहे है या उसने खुदकुशी किया हूँ मतलब कुशिश किये तो फिर उसको electric shock भी देना जुरूरी होता है और electric shock अभी तो नए तरीके से हम जब देते है तो हम patient को सुला के रखते है उसको anesthesia देते है और anest अच्छी procedure है कि कोई चिलना चीखना कुछ नहीं होता है शांती से होता है और उसमें एक दो-चार electric shock देने के बाद में वो पिशन अच्छा होता है तो इस तरह की विमारी है आप आपके परिवार में आपके जाने पहचाने लोगों में ऐसा आपको कभी भी दिखाई देता क्या जैसी है कि कुछ भी कारण में इतना सारा टेंशन है फिलोग छोड़ी बात के ऊपर डिप्रेस हो जाते है तो यह आपको सज़ग रहना पड़ेगा आपके परिवार में आपके जान बैचान लोगों में यह आपको डिप्रेशन लगता है तो उसका इलाज करना जरूर सब्सक्राइब करो फिर फेस्बूक के ऊपर हमारा पेज है उसको भी आप एको लाइक करो और वाट्साइब के ऊपर भी छोड़ी वीडियो इसके बारे में ताव इसके बारे में अधिक जानकर ही ले सकते हैं तणाम उन्तभा अनना नहीं जागा यह मेरी किताब है तो यह के किताब आप नहीं पढ़ते तो उसमें काफी सारा घ्यान आपको मिलेगा कि डिपरेशन वंक ऐसे अफ़ाइब भर सकते हैं सो थैंक यू वेरी मच्ट बाएबाए झाल झाल